मायके में भी बीमार होती हूँ। और पुत्तन कॉपी कैट बनना बंद करो। मोटू मोटू कैमरा शाय है ना, मोटू नहीं आएगा कैमरा में। हमने प्रॉपर्टी की जो फुलझड़ी लगाई है तो माताजी ने भी इसकी पोल जो है ऑन कैमरा कि मोटू बिटिया जो है शायद जल्दी ही कम बैक करने वाला है। हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से Dimple Vlogz पर। तो कैसे हो आप सब लोग? एकदम बढ़िया ना, मस्त ना, वेरी गुड। जल्दी से इस वीडियो को आप लोग लाइक कर दो। देखिए लाइक बहुत ज़्यादा चाहिए मुझे। देखिए आप मुझे लाइक करोगे, यूनिवर्स आपको लाइक करेगा। भर भर के कमेंट करना बिल्कुल ना भूलना। सबकी आईडी मुझे याद है, कौन कौन मुझे कमेंट नहीं कर रहा आजकल वो भी मुझे पता है। और जब आप लोग लीचड़ को जाकर कमेंट करते हो और वहाँ पर लीचड़ वर्ड यूज़ करते हो ना, मुझे इतनी हंसी आती है कि मेरे को कमेंट ना करके आप वहाँ पर जाकर कमेंट करते हो, भैया ये स्टोरी के हमारे पात्र हैं, करेक्टर हैं, है ना। सो प्लीज़ यहाँ पर भी थोड़ी आप नज़रें करम करें और यहाँ पर भी कमेंट करना बिल्कुल ना भूलना। बढ़ते हैं अपने आज के टॉपिक की ओर। सबसे पहले बात कर लेते हैं ये अपनी चंपा कली के ऊपर। ये चंपा कली आज कली ही बनी हुई थी, कली बनी हुई थी या फिर क्या ही बोले, दुपट्टा, दुपट्टा ही कहेंगे। दुपट्टा बांध कर सर पर सामने आई है आज हमारे थंबनेल पर भी कुछ ऐसे ही उसने दिखाया। भाई ये झूठी को फॉलो कर रही है, कॉपी कैट बन रही है, क्या कर रही हैं? क्योंकि पिछले दिनों हमने बात करी थी कि जब ये गई थी पुत्तन के घर पर आफ्टर मैरिज पुत्तन की, तो ये पगड़ी बांधकर चली गई थी सर पर, है ना। तो उस समय ये क्या शो करना चाह रही थी, काफी कंट्रोवर्सी, मतलब कंट्रोवर्सी कह रहे हैं कि ट्रोल किया था, सॉरी कंट्रोवर्सी वर्ड यहाँ पर सही नहीं रहेगा, ट्रोल करना सही रहेगा। काफी ट्रोल किया गया था इस झूठियंका मैडम को, है ना। तो आज जो है ये नजर आई है दुपट्टा मैडम, क्या शो कर रही थी? ये दुपट्टा ने ही एडिट किया था और दुपट्टा ने ही पब्लिक किया है एपिसोड, दुपट्टा ने ही थंबनेल भी लगाया। ये क्या लग रही थी, क्या लग ही रही थी, आप बताना मुझे, है ना। अब और एक चीज है कि दुपट्टा का वहां रुकने का क्या फायदा है, ये लोग ही उसको लिख रहे हैं, कुछ लोग लिख भी रहे हैं, कुछ लोग मतलब उसको कह रहे हैं कि तुम नेगेटिव कमेंट को जो है इग्नोर करो, लेकिन एक कमेंट उसमें ऐसा ही स्पेशल कमेंट है जो सब कमेंट्स को ना जा जा के रिप्लाई कर रहा है। तो ऐसा लगा कि दुपट्टा भी जो है अब नक्शे कदमों पर जुठियंका के चल पड़ी है, कैसे फेक आईडी से सब लोगों को रिप्लाई करती हुई नजर आ रही है, ऐसा लगा मुझे। आपको क्या लगा बताना मुझे, है ना। तो भाई दुपट्टा को वहाँ रुकना ज़रूरी है। दुपट्टा के पापा जी सही नहीं है, अभी तबीयत उनकी अच्छे से ठीक नहीं है। लेकिन आप ये भी तो देखिए कि घर में अगर चार लोग हैं ना, कोई कहने की बात है भाई कुछ नहीं करा, तुम कुछ नहीं करते हो, तुम दिन भर बैठे रहते हो, नहीं ऐसा नहीं होता। जब वो इंसान वहाँ पर नहीं होता ना, तो उसकी एब्सेंट में इन दूसरे को पता लगता है कि छोटे मोटे कामों में वो मदद जरूर करता था। सो छोटे मोटे कामों में ये दुपट्टा अपनी माँ की हेल्प करती है, है ना। अच्छा, मम्मी को पता है मैं अगर किचन में हूँ तो दुपट्टा जो है अपने पापा के पास बैठी होगी। और मैं यहाँ पर मम्मी जी को ये चीज़ बोलना चाहती हूँ, दुपट्टा की मम्मी जी मेरी बात सुनिए, आप आप अपनी बिटिया का कमरा जो है ना वो ऊपर शिफ्ट करिए। जब भी वो कभी आए तो वो ऊपर रहें आकर, नीचे का रूम जो है अपने बड़के बेटे को दीजिए, ताकि रात को गाहे बिगाहे कभी भी आप दोनों में हस्बैंड वाइफ को ज़रूरत पड़े तो आपका बड़ा बेटा नीचे होना चाहिए, उसी का वो कमरा बनाइए आप, क्योंकि बेटी तो गई अगले घर, है ना। अब वो जब आती है उसके लिए ऊपर का कमरा बनाकर दीजिए। कल को आपकी बहू आनी है, प्रेगनेंसी में जो भी है उसको नीचे का ही कमरा चाहिए, है ना। सो नीचे का ही कमरा उसको दीजिए। यहाँ तो इनके घर में सबके सब बीमार है, कफ कोल्ड, है ना। मैं तो कह रही हूँ दुपट्टा तेरा तो खुद नक भरिया होया है, गल्लां तैनू इन्नियां कि भाई मेरा जेह्ड़ा छोटा भरा है वो मतलब बीमार है इसलिए उसको नीचे नहीं आने दे रहे, पापा के पास नहीं जाने दे रहे। तो भाई जिसका तो खुद इतना बुरा हाल है दुपट्टा तुम्हारा, तुम ही क्यों जा रही हो पापा के पास, है ना, ताकि उनको खांसी वगैरह ना हो जाए, क्योंकि उनका अभी अभी तो जस्ट ऑपरेट हुआ है ना, चाहे वो छोटा मोटा ही था ऑपरेट लेकिन हुआ है। जिनकी ओपन हार्ट सर्जरी होती है उनका थोड़ा अलग सिस्टम होता है, इनका थोड़ा अलग होता है, मुझे पता है। बस यही है कि आपको अपने पापा का ख्याल रखना है, लेकिन पापा का ख्याल रखते रखते आपने एक चीज़ का तो बिल्कुल भी ख्याल नहीं रखा। इतना लाउड आप स्पीकर चलाते हो, टीवी का वॉल्यूम इतना हाई वॉल्यूम होता है, आप भेंटे सुने, भजन सुने, जो भी सुने, वॉल्यूम आपका बिल्कुल लो होना चाहिए, बहुत कम, है ना। ये चीज़ें तो आप लोग कर नहीं रहे हो, क्या फॉलो कर रहे हो आप? पेशेंट को कितनी जल्दी हील कर सकते हो, एक महीना कम से कम लग जाना उनको हील होने में, है ना। तो उनके लिए अगर आठ बजे उनको ब्रेकफास्ट बोला गया, आठ बजे उनको अगर ओट्स चाहिए तो आठ बजे ही आप दोगे। अगर दलिया बोला डॉक्टर ने तो दलिया भी दोगे। दस बजे उनको खाना दीजिए, खुश्क चपाती दीजिए उनको, ठीक है, लिक्विड डाइट ज़्यादा दीजिए, है ना। तो बाकी वैसे हम लोग कौन ही होते हैं इनको सारी चीज़ें बताने के लिए, क्योंकि ये डॉक्टर खुद डाइटिशियन भी खुद ही हैं, सब कुछ है, लेकिन हम लोग अपने एक्सपीरियंस इनके साथ शेयर कर रहे हैं क्योंकि हम लोगों की हड बीती है, इसलिए बता रहे हैं आप लोगों को। और अर्जुन की छाल अगर मिल जाए वहाँ पर तो मिलेगी ज़रूर, किसी भी पंसारी की दुकान से ले आए छान कर। जो कोई भी हार्ट पेशेंट है, या फिर कह दें कि आ, हार्ट पेशेंट के लिए ये स्पेशली कि छान कर उसका पानी जो है वो पिलाया जाए तो हार्ट को काफ़ी रिलीफ मिलता है और बैड कोलेस्ट्रॉल ख़त्म होता है और गुड बैक्टीरिया बनते हैं। भाई बहुत ज़रूरी है, है ना ये सारी चीज़ें। तो ये सारी चीज़ें तो कोई ये फॉलो कर नहीं रहे हैं, बस अपने ही मस्ती में अपने ही गुणगान है। अरे आपको पता है मम्मी ने ये अपना की वगैरह टांगने, चाबियां टांगने के लिए वो ले रखा है, लेकिन बस वही ना दिवाली पे डेकोरेशन नहीं कर सके। अरे मम्मी ने तो ये भी ले रखा है ऑर्गेनाइज़र किचन में रखने के लिए, अरे बस वही ना दिवाली पर कर नहीं चल सके। भाई उसी समय मेरे मुंह से क्या निकला कि भाई बाद में करते रहना, आपके लिए क्या ज़रूरी है पहले आप वो देखिए। पेशेंट के आसपास सफाई होनी ज़रूरी है, पेशेंट की डाइट पर आप ध्यान दीजिए, मम्मी का भी ध्यान रखिए। कितनी मेरे को प्यारी बच्ची लगी दुपट्टा, कहती मम्मी के पैरों में बहुत दर्द है, बहुत दर्द है, तो ये ख्याल रखती है मम्मी का, है ना। मैंने तो देखा है कि जो बड़के भैया हैं वो तेल भी लगा रहे हैं, कितनी अच्छी बात है। मेरा बेटा भी लगा देता है। भैया एक उम्र होती है, आप अपनी उम्र से दिखने में काफ़ी कोशिश करते हो कि कम दिखें, अपनी फिगर वगैरह खुद को मेंटेन रखने की कितनी भी कोशिश कर लें, आप अपने मतलब स्किन को यंग रख सकते हो, लेकिन अंदर से आपकी हड्डियां जो है ना वो बताती हैं भाई तेरी एज हो गई है, और जो आपकी मांसपेशियां हैं वो बताती हैं भैया अब हमें वो ताकत जान नहीं रही, है ना। ये सारी बातें। और एक चीज़ मैं यहाँ पर ये बताना चाहती हूँ कि सीढ़ियाँ चढ़कर लेकर गए पापा जी का टेस्ट करवाने के लिए, ब्लड टेस्ट का वो सैंपल देने के लिए, है ना। अगर सियानी लड़की होती या बेटा बड़ा भाई जो कि बहन से भी बड़ा है, यही बताया जा रहा है ना कि वो बड़ा है, बहन से बड़ा है, तो अक्ल दोनों में कोडी की भी नहीं है। भाई आप ऊपर से उनको बुला के लाते लेबोरेटरी वाले को, भैया प्लीज जरा चलिए, वो चढ़ नहीं सकते सीढ़ियाँ, वो नीचे बैठे हैं, दो मिनट का काम है, है ना, आप जाकर नीचे सैंपल ले आइए। इतना भी नहीं, और तो और ये बंदी को कैमरा पकड़ना जरूरी है, पापा को शूट करना जरूरी है, दिखाना कि कैसे वो भाई चल नहीं पा रहे हैं सही से, है ना। सीढ़ियाँ देखो, एक पेशेंट है, एक सीढ़ी पर दो दो पैर रख के भी वो उतरे तो आराम आराम से उतरे, तो दूसरा बंदा उसको सहारा तो एटलीस्ट दे ताकि वो गिरे ना, है ना। और भाई जो है वो आगे आगे भाग रहा है और बहन जो है वो कैमरा से, ये देखिए हमारे पापा, कितना मुझे खराब लगा कि वो जो है नीचे आकर इनका ब्लड सैंपल नहीं ले सके। भाई बनी बनाई नहीं तुम लोगों की।
चाचा को ले जाते ना, अगर मैं होती इनकी जगह, है ना, तो मैं तो भाई क्लास लगा देती वहाँ पर। सच्ची बात है, एक बार की बात है, मैं थोड़ी सी बता देती हूँ। मेरे मम्मी जो है हार्ट पेशेंट है, तो वो बीमार थे, उनको लग रहा था कि उनकी तबीयत ठीक नहीं है, उनके पेट में दर्द हो रहा था। तो रात के आठ बजे का समय था, तो मेरे हस्बैंड जो हैं वो दिल्ली में, तो जी हमारे फैमिली डॉक्टर ने ये चीज़ बोल दी, उनकी जो वाइफ थी वो थी डाइटिशियन, है ना, वो भी डॉक्टर थी। तो उन्होंने बोला कि अभी टाइम हो गया है ना डॉक्टर के जाने का, तो अभी आप पहले आते। तो मैंने कहा कि आप मुझे ये बताइए कि हमें पेट के दर्द ने क्या आप पहले बताया कि मैं आने वाला हूँ, है ना, इसलिए आप पहले से अपॉइंटमेंट ले लीजिए, ये तो आपको दिखाना ही पड़ेगा, है ना। तो वो कह रहे हैं कि नहीं अभी तो डॉक्टर साहब के जाने का समय हो गया, तो इस समय तो पॉसिबल नहीं है, आप मॉर्निंग आ जाइए। तो मैंने कहा पेशेंट कब, मतलब मॉर्निंग तक वेट करेगा, है ना। तो मैं ऐसे थोड़ा लाउड हो गई, यहाँ ऊंचा बोलना चाहिए वहाँ बोलना भी चाहिए। तो डॉक्टर ने फिर अंदर से बोला कि मैं इन्हीं का फैमिली डॉक्टर हूँ, तो मुझे देखना है, है ना। तो उन्होंने फिर देखा, मैंने कहा डॉक्टर साहब कमाल हो गई, मैंने कहा सच्ची में अगर आप फैमिली डॉक्टर ना भी होते तो ये आपकी ड्यूटी है कि पेशेंट अगर आपके पास हॉस्पिटल में आया है तो आप उसको चेक करिए। अभी यहाँ पर दुपट्टा को ये कहना चाहिए था कि वो हार्ट पेशेंट है, वो सीढ़ियाँ नहीं चढ़ सकते, तो अगर हम आपके यहाँ पर आए हैं तो ये आपकी ड्यूटी है कि आप अपने ब्लड सैंपल जो है पेशेंट का नीचे जाकर लीजिए। तो यही तो कहती हूँ, ये बैड इन्फ्लुएंसर हैं यार, ये किसी को मतलब से इन्फ्लुएंस करते ही नहीं है। जहाँ पर आवाज़ उठानी चाहिए वहाँ ये आवाज़ उठाएंगे नहीं, जहाँ आवाज़ नहीं उठानी चाहिए वहाँ ये लोग लाइव कर लेंगे। बताओ, कर लो बात, है ना। और जहाँ एपिसोड अभी बनाने चाहिए लीचड़ को, वहाँ ये बना रही है दुपट्टा। काम भी ये नहीं करती हैं कुछ भी, ये कहती हैं कि बस ये ऐसा है, भाइयों को मैंने खाना खिला दिया, नहीं भाइयों को तुमने ये हाथ से कोर बना बना कर खिलाए। लौंठे जिड्डे भरा है, हद ही हो गई है सच्ची में। इतने बड़े बड़े भाई हैं ऊँट जैसे, है ना, तो खुद नहीं बना सकते हैं, खुद नहीं बनाकर खा पी सकते हैं, कम से कम किचन में आकर ले जाएं। माँ को हेल्प क्या कर रहे हो तुम लोग, क्यों हो रहा है उनके पैरों में इतना दिन दर्द? थोड़ा सा नमक डाल के पानी में उनके पैर डिप करवाइए, उनको थोड़ा रिलैक्स फील करवाइए। इतने दिनों से वो दिमाग पर उनके बर्डन हो रखी है, है ना, थोड़ा तो एटलीस्ट उनको रिलैक्स फील करवाइए। और यहाँ पर मैं आप लोगों को ये भी बताना चाहती हूँ कि रिश्तेदारी, आवाजाही, ऊपर नीचे के जो लोग हैं, कभी आ रहे हैं कभी जा रहे हैं, तो होता है ना कि भाई इंसान परेशान हो जाता है। भाई पेशेंट को आप रिलैक्स करवाइए, एक कमरे में वो बैठे, शांति वाला माहौल होना चाहिए, है ना, ये सारी चीज़ें। और वहाँ पर दुपट्टा क्या कर रही हैं, इतना ऊंचा लाउड स्पीकर सा लगा देती हैं, टीवी, और दूसरा खुद ही अपने कैमरा उठा उठा के घूमती हैं और खुद सर पे, भाई खुद ही बीमार है। और खुद इसके व्यूअर्स इसको बोलते हैं कि तुम ससुराल जाकर बीमार हो जाती हो, तो उसने बोला नहीं देखो मेरा इम्यून सिस्टम इतना वीक है कि मैं अपने मायके में भी बीमार होती हूँ, क्योंकि मैं चटकोरी हूँ, मुझे बाहर का खाना है। और वैसे भी अभी गुरदासपुर वाले हैं, ये जो इधर उधर के इनके जो पिंड हैं, सबने पराली जला रखी है, है ना, वो एक पोल्यूशन बन रखा है, इतना पोल्यूशन इतना पोल्यूशन कि दिल्ली ये बेचारी बीच में फंस जाती है, हरियाणा वाले पंजाब वाले, है ना, फिर इधर थोड़ा यूपी वाले सब पराली जला देते हैं और दिल्ली बेचारी फंस जाती है चारों तरफ से। इतना पोल्यूशन हो रखा है यहाँ पे, सबको खांसी कफ कोल्ड ऐसे हो रखा है। तो दुपट्टा तुम अपने मुंह में थोड़ा गुड़ रखा करो जब तुम बाहर आती जाती हो, है ना, थोड़ा बहुत गुड़ खाया करो मीठे में। तुम लोग तो ये मठियाइयाँ उड़ाने में लगे हुए हो, कमाल ही हो गई है। चलो हो गई भी इनके ऊपर, ज़्यादा और नहीं बात करनी, नहीं तो मैं बोर हो जाऊंगी। अब बात कर लेते हैं पुत्तन की। मैंने पोस्टर शेयर करी आप लोगों के साथ पुत्तन की, किस किस को अच्छी लगी भाई बताओ? शॉपिंग सबको अच्छी लगी? हाँ मुझे भी अच्छी लगी। क्यों अच्छी लगी मुझे? ये आउट ऑफ फैशन हो चुका है दिल्ली में, जा चुकी है यहाँ से, है ना। हो सकता है इस बार भी आ जाए तो पता नहीं, लेकिन लास्ट ईयर भी थी ये वाली शॉपिंग जो कपड़ों की डिज़ाइन वगैरह, डिज़ाइन नहीं, और उससे लास्ट ईयर भी, है ना। तो विंटर की कलेक्शन तो जो भैया लगभग सेम ही रहती है, लेकिन यहाँ पर जो व्यूअर्स उसको लिख रहे थे कि तुम इसने बच्चों के मत लो, है ना, तो फिर किसी ने ये भी लिखा था कि भी नहीं पुत्तन तो सुनने वालों में से नहीं है। नहीं, तुम लोगों के कमेंट शायद वो ना सुने ना पढ़े, लेकिन यहाँ की आवाज़ ज़रूर उस तक पहुँचेगी। अपनी बात करते हैं, अपने एक्सपीरियंस आप लोगों के साथ शेयर करते हैं। बताना चाहती हूँ, एक समय था अपने बच्चों के लिए, मैंने अपनी खुद की बात कर रही हूँ, लिवाइस के और भी बड़े बड़े ब्रांड छोटे छोटे बच्चों के भी आते हैं ना, कि नाम नहीं भी मुझे याद आ रहा है, या फिर मुझे लेना नहीं चाहिए यहाँ पे, है ना। तो बहुत महंगे महंगे कपड़े लिए मैंने। मेरी फ्रेंड मुझे बताया करती थी कि छोटे ग्रोइंग पीरियड में हैं बच्चे, तो भैया इतने कॉस्टली कपड़े नहीं लेते हैं, यही तुम सेव करो ना, आगे उनकी स्टडी में काम आएंगे। तो फिर जब मैंने स्कूलिंग बच्चों की मेरे रही, तो भाई मैंने मैंने तो नॉर्मली स्कूल में सीबीएसई बोर्ड में जो भी है वैसे ही डाला, लेकिन मेरे पति जो हैं वो कुछ ज़्यादा ही दिमाग में हाई फाई सोच के जो भी था भाई, जैसा सोसाइटी होगी, जैसा स्टेटस होगा, वैसा जो है बच्चे का माइंड भी ग्रो करेगा, जो भी है उनके दिमाग में जो भी रहा होगा, उन्होंने वैसा उन बच्चों को लाइफस्टाइल दिया, ठीक है, उनकी जो एजुकेशन है वैसी करवाई जिसमें लाखों रुपया खर्चा है, है ना। तो मेरी वो फ्रेंड कहती थी बच्चों की स्टडी पर भी इतना नहीं करते स्कूलिंग टाइम पर, ये सब काम आएगा कॉलेज टाइम पर। तो ठीक है ना, नहीं समझे। आज मैं अपनी हडबीती यहाँ अपना एक्सपीरियंस आप लोगों के साथ शेयर करती हूँ कि वो बिल्कुल सही कह रही थी। और यही बात मैं पुत्तन को भी कहती हूँ कि देखो ज़रूरी नहीं तुम पंद्रह सौ पंद्रह सौ से कम तो कोई भी टॉप नहीं है, कोई भी सेट नहीं है बच्चे का, ठीक है। पंद्रह सौ का, दो हज़ार का आज तुम ले रही हो, लेकिन नेक्स्ट ईयर वो छोटा हो जाएगा, जहाँ फिर दो साल ही वो पहन पाएगा। कपड़ा तो कपड़ा ही है ना। तो कपड़ा जो है आप ब्रांडेड ले ना लेकर आपके वहाँ की लोकल मार्केट से ही आप एक अच्छी शॉप से, जहाँ पर ये भी जाती हैं नाइट सूट वगैरह लेने के लिए, जहाँ आपने अपनी न्यूली मैरिड भाभी के लिए, ब्राइडल के लिए नाइट सूट लिया था, वहाँ से भी आप अपने बच्चों की आ, कपड़े वगैरह ले सकते हो, है ना। अच्छी कलेक्शन थी वहाँ पर भी, ठीक है। टैग ही तो लगा रहता है और उसमें क्या है। लेकिन नो डाउट अभी जो पुत्तन दिखा रही ना ब्लू कलर का, कितना सॉफ्ट है, कितना मेड इन चाइना है, ठीक है। आपको बताना चाहती हूँ मैं, ये तीन चार साल पहले दिल्ली में आकर चला गया है, वो मेड इन चाइना है। चाइना में वो सारे चीज़ें बनती हैं। तो और खैर मैं क्यों पता नहीं बता रही हूँ आज ब्रांड ब्रांड ये सारी चीज़ें। दिल्ली में लोग बहुत बहुत करते हैं ये ब्रांड वो ब्रांड, मुझे तो ये सब शौफ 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 लगता है। बाकी मैं यही कहूँगी आप लोगों को कि बच्चों की स्कूलिंग जो है वो नॉर्मल स्कूल से करवाए, कोई ज़रूरी नहीं है कि आप पंद्रह पंद्रह बीस बीस लाख प्लस टू तक ही लगा दें, ठीक है, वो आप सेव करिए। और एक चीज़ मैं बताना चाहती हूँ कि कपड़ों पर डेड इन्वेस्टमेंट इन्वेस्टमेंट मत करिए, है ना। कपड़े आप उतने ही लें, लोकल मार्केट से ले लें, क्योंकि बच्चे जो हैं बहुत जल्दी जल्दी बड़े होते हैं, स्पेशली लड़के। तो पुत्तन को मैं यही समझाना चाहूँगी कि पुत्तन को बहुत ही ज़रूरत है अभी लिक्विड मनी की, सो अपनी मनी जो है वो सेव करके चले, अदरवाइज़ अपने भाई बहनों के फेसेस तो वो देख ही चुकी है मायके वालों के, है ना। तो ये चीज़ें हैं। और पुत्तन कॉपी कैट बनना बंद करो, जुठियंका के कद, नक्शे कदमों पर चलोगी तो तुम्हारे हाथ कुछ भी नहीं आने वाला, ये चीज़ें तुम्हें भी पता है। और एक चीज़, इसने जुठियंका के लिए एक रेड कलर का नाइट सूट जो है वो लिया। इसने कहा कि क्रिसमस वाले दिन पहनूंगी। नहीं, मुझे एक चीज़ बताओ कि रेड कलर का नाइट सूट क्रिसमस वाले दिन पहनकर तुम क्या सांता बनना चाहती हो? फिर तुमने उसके लिए टोपी क्यों नहीं ली? सांता बनके तुम क्या गिफ्ट जो है वो देना चाहती हो? ये भी जरूर बताना पुत्तन। लेकिन तुम्हारा लाया हुआ गिफ्ट तुम्हारी ही बहन को क्यों पसंद नहीं आया? तुम जो बता रही हो उस कपड़े का स्टफ जो दिखा रही थी वो कैशमिलोन में है, नो डाउट वो बहुत ही अच्छा है और प्यारा है, और तुम्हारी जो भी ये शॉपिंग करी गई है वो अच्छी थी, तुम्हारी बहन ने क्यों कहा कि ये अच्छी नहीं है? और दूसरी बात, अपनी पसंद पर ना तुम्हें विश्वास होना चाहिए कि तुमने जो चीज़ ली है, तीन चार चीज़ें कस्टमर शॉपकीपर ने दिखाई, उसमें से अगर तुमने कोई एक पसंद की है ना तो मतलब वो सबसे बेस्ट होगी। वो पुत्तन की बात नहीं है, हर उस लड़की के लिए बोल रही हूँ, हर उस लड़के के लिए बोल रही हूँ। ऐसे ही जब तुमने अपने पति के रूप में नन्नू को चूज़ किया, अपने लाइफ पार्टनर को चूज़ किया, तो तुम्हें विश्वास होना चाहिए था कि तुम्हारी चॉइस अच्छी है, है ना। उस समय भी तुम जो है डामाडोल हो गई, तुमने ही अपनी इस जुठियंका मैडम की बातों में आकर तुमने अपनी लाइफ जो है तहस नहस कर ली, ठीक है। चलो ये तो थी वो लाई लग वाली बात, है ना, कि भाई अब फेसेस की क्या ही बात करें, नन्नू का भी डबल फेस हो सकता है, है ना, ऑन कैमरा कुछ और, ऑफ कैमरा कुछ और। पुत्तन का भी हो सकता है ऑन कैमरा कुछ और, ये बहुत बुरी लग कई बार बन जाती है ऑन कैमरा, काफ़ी चीज़ें ऐसी बोल जाती हैं, ऐसे ऐसे टाइटल लिख जाती हैं, हो सकता है ऑफ कैमरा ये सही हो, लेकिन अभी तक तो ऑन कैमरा हमने यही देखा है इसके भाई बहन ही इसकी इंसल्ट करते हुए नजर आते थे। तो ये हो गई है बात पुत्तन के ऊपर कि अपनी चॉइस पर जो है तुम्हें विश्वास होना चाहिए। अगर तुम लाई लग ही बनी रहोगी हमेशा कि हाँ तुम्हारी बड़की जिज्जी जो कहती है वो ही सही है, चाहे वो कपड़ों को लेकर है, चाहे वो तुम्हारी लाइफ का कोई भी बड़ा डिसीजन हो, वो भी हमेशा उसने नकारा ही है। कब उसने अच्छा बोला शायद तुम्हें पता होगा, हमें तो अभी तक कुछ भी पता नहीं है कि भाई कब अच्छा बोला था उसने। आज तक यही बोला कि ये तो पागल है, पुत्तन तो पागल है, यही बोला है उसने। याद होगा तुम्हें कब उसने ये बोला था, गाड़ी में बैठकर जब सारी फैमिली एक शादी में जा रही थी। चलो छोड़ो, तो फिलहाल यही है कि तुम्हारे बच्चे के लिए कुछ भी करी गई शॉपिंग जो भी है वो तुम्हारे दिल को खुशी देनी चाहिए, तुम्हारे बच्चे को खुशी देनी चाहिए, ना कि दो दूसरों को खुश करने के चक्कर में तुम अपनी लाइफ, अपना डेली कहते हैं ना, खुशी के वो पल स्पॉइल करो, ठीक है। ये थी पुत्तन के ऊपर बात। बात कर लेते हैं लीचड़ के ऊपर, और लीचड़ के ऊपर बात के साथ साथ करेंगे मदर इंडिया पर भी बात, मोटू के ऊपर भी बात करेंगे। मोटू मोटू कैमरा शाय है ना, मोटू नहीं आएगा कैमरा में, लेकिन जुठियंका का इतना बड़ा ड्रामा, इतना बड़ा ड्रामा, वहाँ खाना नहीं खाना, लेकिन दाल चावल के लिए वो ढाबा पर रुकी और वहाँ से खाती हुई चली गई। क्या ही शो करना चाह रही थी ये, बड़ी बहुत बड़ी वाली शो ऑफ करने वाली लड़की रही है, सबके सामने ही रही है। और यहाँ पर जुठियंका लीचड़ की बात मैं कर रही हूँ, तो लीचड़ ने खुद के लिए ही मिक्स वेज बनाई, ये कल भी मैंने आप लोगों को बताया था। लीचड़ जो है ज़्यादा बात करता हुआ बड़की जीजी के साथ नज़र नहीं आ रहा है ना।
अब जो है जाने से पहले ये लीचड़ को खुश करने के चक्कर में लीचड़ के नाम भी ले रही है, ये सारी चीज़ें कर रही है, नीचे भी नज़र आ रही है, ये दिखाने की कोशिश कर रही है कि भैया मैंने कुछ नहीं किया, तुमने कुछ नहीं किया, तुमने फुलझड़ी लगाई है, तुमने प्रॉपर्टी की जो फुलझड़ी लगाई है वो लीचड़ को पसंद नहीं आई है, तो वो आएगी भी नहीं। और वहाँ पर माता जी को भी ये चीज़ें पसंद नहीं आई, ठीक है, तभी तो माता जी ने भी इसकी पोल जो है ऑन कैमरा ही खोली है। चाहती तो ये वो वाला सीन एडिट कर सकती थी, लेकिन इसको आदत है कि नहीं वो वाले सीन मैं रखूंगी ताकि सामने से जनता जो है वो मुझे ट्रोल करे, ट्रोल करे और जो मेरे इतने डाउन जा चुके हैं व्यूज़ वो थोड़े से अप हो जाए। ये सारे सीन और जो अभी फ़िलहाल ऑन कैमरा और ऑफ कैमरा क्या चल रहा है I don't know, लेकिन जो मुझे फ़िलहाल लग रहा है वो मैं आप लोगों के साथ अब ये शेयर करने वाली हूँ कि मोटू बिटिया जो है शायद जल्दी ही कम बैक करने वाला है। वो क्यों? क्योंकि मोटू बिटिया का आप लोगों ने सीन देख ही लिया और ये जो जुठियंका है वो कह रही है किसी ज़रूरी काम से यहाँ पर रुके हुए हैं। अब वो ज़रूरी काम किस क्या है क्या ही पता है, लेकिन इसका कहना है कि एक बार जाकर वापस ये फिर से आएंगी, है ना। अब तो कोई ऐसी खास छुट्टियाँ भी नहीं आने वाली, फ़िलहाल तो वहाँ छुट्टियाँ चल रही हैं छठ पूजा के लिए, है ना। आपको पता ही है छठ पूजा चल रही है, इसलिए जो कि बिहार में बड़ी धूमधाम से मनाई जाती है, अब तो ऑल ओवर वर्ल्ड में मनाई जाती हैं। छठ माता सबके ऊपर अपनी कृपा करना, सबकी झोलियां खुशियों से भरना और इस जुठियंका को भी सद्बुद्धि देना ताकि ये दूसरों के रिश्ते को खराब ना करे और अपना रिश्ता भी ये ठीक करे और इसकी झोली में भी हंसता खेलता एक बच्चा हो, ताकि ये समझे दूसरे के बच्चे का दर्द, दूसरे के बच्चे के बाप का दर्द भी, है ना, और पुतन क्या सफ़र कर रही है वो चीज़ भी इसको जब भी समझ में आएगी। आती तो खैर है अभी भी इसको, लेकिन ये किसी को खुश नहीं देखना चाहती। लेकिन चंपा को सब लोग इतना, मतलब इवन मैं भी बहुत मासूम ये सब चीज़ें समझ रहे नहीं, चंपा जो है वो धीरे धीरे उसकी क्लेवरनेस सबके सामने आएगी ही। लेकिन अगर वो कहते हैं ना क्लेवर है, अच्छे के लिए है, अपने रिश्ते को बचाने के लिए है, अपना घर बसाने के लिए है, तो इससे अच्छी बात और कोई नहीं है। अदरवाइज जुठियंका जो है ना कुछ ना कुछ तो कांड अभी तक कर ही देती है ना। तो रही बाकी बातें आने वाले दिनों में भी करेंगे हम लोग, है ना, कि भाई क्या ही क्या, जैसे जैसे इनके एपिसोड रिलीज़ होते जाएंगे तो हमारी बातें भी आती रहेंगी, इनके ऊपर Reaction आते रहेंगे, ओपिनियन अपनी देते रहेंगे। क्योंकि मैंने एक चीज़ देखी है कि जनता को, व्यूअर्स को ये इमोशनली बहुत बड़ा फूल समझते हैं और ये सोचते हैं कि जितने भी व्यूअर्स हैं ये बेवकूफ़ हैं, इनको बहुत ईजिली बेवकूफ़ बनाया जा सकता है, चाहे ये वाली फैमिली हो चाहे कोई भी हो, उनको ये लगता है, ऐसा फील होता है। लेकिन नहीं, जनता की आंखें खोलने के लिए ही तो ये अपनी ओपिनियन से हम लोग बोलते हैं, अपने Reaction देते हैं, क्योंकि जनता जो है वो दिल की से दिल को जोड़ती है, दिल से उनका रिश्ता होता है, वो कनेक्ट होती है अपनी आ, क्या कहते हैं, आ, मैं भूल रही हूँ, चलिए मैं भूल गई हूँ <laughs> अब मैं क्या ही बोलूँ, तो अपनी होस्ट से, यस, तो वो जनता जो है वो कनेक्ट करती हैं। अगर हम कोई सीरियल भी देखते हैं ना तो कहीं ना कहीं ये रिश्ता क्या कहलाता है, है ना, रिश्ता बन जाता है एक। लेकिन ऐसे लोग जो होते हैं ना वो उन मासूम पब्लिक का, व्यूअर्स का ये लोग फ़ायदा उठाते हैं। तभी तो कुछ सपोर्टर बन जाते हैं, कुछ हेटर बन जाते हैं और कुछ फिर बेचारे वही बैंगन, थाली के बैंगन बन जाते हैं। कभी इधर जाते हैं तो कभी उधर जाते हैं, समझ में नहीं आता क्या होता है। इनका असली चेहरा दिखाने के लिए कुछ एक क्लिप उठा उठा कर आ, कुछ सामने आ रही हैं शॉर्ट्स भी ऐसी जो कि एक्चुअली में इनका असली चेहरा सामने लाकर रखते हैं। ऐसा ही जुठियंका का एक असली चेहरा सामने आया एक शॉर्ट वीडियो के थ्रू मेरे सामने कि जुठियंका ने अपनी चाल जो है वो वहाँ पर कहते हैं ना, अपने घर में तो इसने मनवाने की कोशिश की है, तो दुपट्टा के घर में भी अपनी बात चलाने की कोशिश की, लेकिन वहाँ पर ये कामयाब नहीं हुई। जैसा कि आपने देखा ही, ये मूंगफलियाँ ले गई थी, अरे खुली अच्छी होती है ना कि पैकेट वाली अच्छी होती है, और वो तुरंत लग गई चंपा ऐसे ऐसे कैंची चलाने के लिए, है ना। तो चंपा का तो कहना था कि तुम्हारी तो बात ही मैं काट दूंगी। फिलहाल तो उसने पैकेट ही काटा था मूंगफली का। यार कौन लेके जाता है, कमेंट सेक्शन में मुझे लिखो। एक पेशेंट से का आप हाल चाल लेने जा रहे हो, आप एक फूलों का बुक्के लेके जाते प्यारा सा, जो आप उनको देते, थोड़ा सा वो उनको चेयर अप करवाते, उनके लिए अच्छे से फ्रूट लेकर जाते, है ना, मौसमी वगैरह लेकर जाते, कुछ तो ऐसा करते कि वो लोग चेयर अप होते, खुश होते, है ना। लेकिन इसने तो अपना ही वहाँ कुछ अलग ही दिखा दिया, भाई मैं तो ये नहीं खाती, मैं तो वो नहीं खाती, खाती ये सब कुछ है, ऑफ कैमरा खाती है, समोसे भी उड़ाती है, सब चीज़ें करती है। अब बहुत सारी बातें हो गई, मेरा भी बहुत सारा ज्ञान हो गया। और लीचर जो है वो उदास है, उदास कह दें या फिर इन लोगों से वो साइड है, बिल्कुल साइड है, ठीक है, ये सारी चीज़ें हैं। अब ये कुछ भी कहें लेकिन जनता जो है वो समझ भी गई है और इनके खुद के डायलॉग जो हैं निकलते रहते हैं मुंह से इनके एपिसोड में, जिनको ये लोग एडिट करना भूल जाते हैं या फिर जानबूझकर ये लोग छोड़ देते हैं। कुछ ऐसे ही एपिसोड और भी मेरे सामने आए हैं, अभी तो और भी इनके एपिसोड आएंगे, तो ऐसे ही मेरे Reaction और मेरी ओपिनियन भी आती रहेंगी। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में जल्दी ही, जब तक के लिए आप अपना ख्याल रखना, अपने अपनों का बहुत सारा ख्याल रखना, क्योंकि आप हो तो हम हैं।